मुझा संवाइब तो बैसस्काइब कर चुके हैं और क्लासिफिकेश्शेर्ट अपैमिलस कर ते कोंद से हैं वैसे तो अभी क्ला सुझ अपर इंपर्टर नहीं बहुत ही इसको समझ लो है सबसे पहले हमारे पास क्या है kingdom है लो है kingdom क्या है एनिमेलिया ठीक है multi-cellular सारे और करने लिए तो यह जो multi-cellular group है यह अपने आपको किस तरीके से और्गनाइजड रख रहा है उस एनिमल में इसके बेसे पहला step इसी के business पर होगा सबसे पहले हमने पढ़ा भी इसलिए क्या level of organization जर्म लेयर यहां पर हमने अलग context में लिख रखा है जो चीज सब में पाई जाती है level of organization सब में होगा जर्म लेयर सब में होगी वो लिखा हुआ था तो इस चार्ट में हम यहां से नीचे देखें जर्म लेयर को इंक्रूड नहीं करेंगे level of organization देखें तो हर multi-cellular organism में या तो cellular level of organization है और या तो उसके ऊपर है ठीक है अगर उसके ऊपर होगा तो हमने उसको रख दिया है है बीटा किसमें मेटाजोवा में प्रोटोजोवा और मेटाजोवा में पोरीफेरा और यू मेटाजोवा यह है मैं यहां पर पैराजोवा था और यू मेटाजोवा था ठीक है पैराजोवा में पोरीफेरा आ गया और यू मेटाजोवा में रेस्ट आफ और यह क्लासिफिकेशन आपको और ज्यादा इंडेक्स पता करवाएगा कि क्या है स्टार्टिंग से किस टाइप से क्लासिफिकेशन हुआ ठीक है तो एनिमेलिया में क्या था पहले प्रोटोवा था और इंडाजोवा में यानि की यूनी सेल्लिलर ते अब आपको पता है यह जो प्रोटोवा ये कहां चलागी प्रोडिस्टा में तीक है बजगया क्या मल्टी सेल्विलर यूुकैरियो टिक हेटर आपिग और लिखने सुनने इसमें आइसमें इसके पास ऐब नहीं है जिसके पास क्या है जिसके पास हाइड लेवल ऑफ-स एंडा सब्सक्राइब Reese & लुडव कर्म। इ्ट करहना रिफ्य और श़पया हैं अब हद नारी इसमें जो नीचे वाला है हमारे पास यह सारे यू मेटाजों है और यह सारे क्या है पैराजों है तो इसमें क्या आगया पोरी फेरा अच्छा सेकेंड हमारे पास सेकेंड हो टलासिस जो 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 सेकेंड ब माrekा था समेoffs adm ट्री यह तो पौज उर्डाइओ कर लिए तो और मनें बाकि यूख ग्यों हो करके यह यहां पर ठेक है से एक India का यहकी हम कहते है जो ठोंस जो चुझा नैस है वो क्या है वह और्गेनिजम से लेकिन और और डाइवर्सिटी इतनी जादा है कि हमें और बेसिस आफ क्लासिफिकेशन चाहिए तो हमने कहा दिया लोको मोशन और नियूरो सेंसरी सिस्टम तो उसमें प्लांट सालग हो गया इनिमल सालग हो गया इसके बाद एनिमल्स में बहुत ज्यादा सब्सक्राइब तो ऊसमें फिर से बेसिटाव क्लासिफाइशन हमें चाहिए तो ऐसा है तो पौरी फैरा को क्लासिफाइब करने के लिए और कोई बेसिस आफिकेशन अपने को रिक्वायर नहीं है तो लेवल ऑफ और डिए तो पर फाइला फाइलम हमने करें लेकिन यहां यॉमे CCP और सिस्टम भी और इस cylinders अंग में सब्सक्राइब almost । सिमेक्री के बेसिस परTwπό देखें टो रेडियल है और और वा लेत्रा है रेडियल में हमने सीधे के दो फाइलाدة कर दिएए еще learn pra에게 ohh गया तो टोटल तीन फाइला हमारे होगए इसके बाद जो बाइलेटरल सिमेटरी हुए कर दीप के। अर्गांि सफोल माना और यहां पर कहा की अगर सिलों नहीं है अगर यहां पर पाुचे ज है और यहां पर ट्रू सीलोम प्रेजेंट है तो अभी हमने basis of classification में सीलोम देखा ही था ठीक है तो प्लैटी हेलमेंस यहां पर आ गया एसीलोमेंट में स्कलमेंस आ गया और जो ट्रू सीलोमेंट ट्रू सीलोम जिनके पास प्रेजेंट है वह एनलीट से लेकर हमारे पास कोड़ेटा तक आ गए इस इस क्लियर तो आप याद रखोगे क्या सबसे पहले क्या लेवल ओफ और फिर क्या सिमेट्री इसके बाद शीलोम ठीक है तब फाइलम आएगा और इससे उपर क्या है किंग फोगए दो शाट तरफ हगा दूसारी मेट्री है जिसमें रेडियल वाले एक तरल सारे एक तरफ होगे in hablar जिसमें बैलेटरल में खी चीलो अब मेट्व फाइब और य् doing से ग्राइज हो गया कितने पेसे पेटा तीन कौन कौन से लेवल ऑफ और्गनाइजेशन सिमेट्री और बॉडी सिलों इस इस क्लियर अब यहां से स्टार्ट करने हैं हम पहला फाइलम ठीक है क्या नाम है पोरिफेरा आप इंपोर्टेंट फीचर्स को देखते हुए चलेंगे हम और एक्जम्पल्स को देखते हुए चलेंगे यह जो डाइग्राम यहां पर सेक्शनल व्यू बना रखा है यह आपको बॉडी कैविटी समझाने के लिए मैंने बनाया था रेडियल कैनाल सिस्टम इसमें दिख रहा है अभी हम डिसकस करते हैं इसको सबसे पहला सेंटेंस इस सबसे पहले फाइलम का क्या है मेंबर्स अब डिस फाइलम आर कॉमनली नोन है स्पॉंजेश तो पहला तो पॉइंट यह आ गया कि इसके मेंबर्स को हम क्या बोलते हैं the sponges they are generally marine and mostly asymmetric animals यहाँ पर इसका habitat बता दिया और symmetry बता दी गया क्या बता दिया habitat or symmetry ठीकन हैबिटाइट का बता दिया क्या बता दिया मरीन है ना और सिमेट्री का बता दी जो उपर हमने डिसकस किया था कैसा है कैसा बोलो मोस्ली asymmetrical these are primitive multicellular animals and have cellular level of organization यह चीज बिलकुल clear-cut है कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे evolution को हम trace करते हुए चलेंगे तो यहां पर सबसे पहला phylum पढ़ रहे हैं इसका मतलब यह सबसे पहला animal है ठीक है तो multicellularity जब आई थी तब यह तब का यह organism है यानि कि यह primitive तो होई ही गया ठीक है तो एक और पॉइंट हमारे पास क्या आगया कि दे आर प्रिमिटिव एनिमल्स कि यहां से question की framing की बात कर लेते हैं तुरंट से बात यह है कि question दो टाइप से फ्रेम हो सकता है यहां पर पहला तो यह की पोरी फैरंस ठीक है है मेंबर्स के इसके मेंबर्स हैं स्पोंचेंफ भी बो सकते हैं और क्या बोसकते हैं पूरी फैरेंस आप से पूछ लेंगे कि प्रिमिटिव मृति सैल्विलर रैंइमल्स कौन से हैं पूरी फैरंस है या इस पौन्चेंफ एन एक तो question की вес यहां पर ऐसे हो सकती है ब्रेसि आइब दूसरा कोशन फ्रेम कैसे हो सकता है इसके एक्जांपल पर क्या है इसके एक्जांपल ये जो लिखे हुए है साइकन उपर सोरी साहिकन या स्काइफा स्पॉञ्जिला डिस फ्रेश वाटर स्पॉंज यू स्पॉंजिया ने कि तीन तो आपको याद होने चाहिए यानि कि छे याद होने चाहिए तीन साइनटिफिक तीन common name साइकन या सकाइफा स्पॉंजिला या फ्रेश वर्टर स्पॉंज और यू स्पॉंज या बाद स्पॉंज आप कहेंगे सब अभी हैविटेट में तो हमने उपर इसमें मरीन लिखा था बिल्कुल लिखा था लेकिन मरीन के आगे मरीन के पहले यह देखो यहां क्या लिखा हुआ है इन है जानरली जानरली कहने मतलब क्या कि यहां पर एक्षेप्शन है ठीके एक्टेशन कौन है इस पॉंजिला lorda। एक्सेप्शन कौन है स्पॉंजिला ठीक है ना सब्सॉंजिला a freshwater gw 올ह था है तो दो टाइब से यहां पर फ्रेमिंग हो सकती है जाने सिर्फ और फॉलोविंग और प्रिमिटिव और और इस प्रिमिटिव मल्टी सेल्लिवर एनिमस तो वहाँ पर पॉरी फैरंस पॉंज भी दे सकते हैं या इन में से किसी के नाम दे देंगे या ओल अफ दीज करके भी आ सकता है ठीक है तो यह दियान रखेंगे अच्छा यह जो एक्जाम विच्फाइलम आइगे बिलॉंग फ्रॉम फॉम विच्फाइल हैसरे अंत्यित आ यहां पर करेक्ट मैच वाला पिया जाएगा और फिर एलेवल आफ और फॉर्गनाइजिसेंस सिमेक्ट्री ओ गया फिर लेवल ओ ऑगनाजिशेशन यहां पर बता दिया कौन सा होगा एग cellular level कहने का क्या मतलब है लूज अग्रिगेट लूज अग्रिगेट बोल दो पस है लूज हाँ cellular level of organization करेंगा मतलब है लूज अग्रिगेट with minimum division of labor ठीक है मैं आप फिर से लिख दे रहा हूं ध्यान देंगे क्या की cellular level of organization कहने का क्या मतलब है इसका मतलब है लूज अग्रिगेट वेड लीस्ट या मिनिमम डिविजन ओफ लेबर ठीक है चलिए अब हम देखते हैं यहां पर आगे इस जार प्रिम्टिव हो गया स्पॉंजेज है वाटर ट्रांसपोर्ट और केनाल सिस्टम अब यहां से पिकुलरिटी आ गए इसकी पिकुलरिटी यानिकी जो ठीक है तो यह इस टाइप से आता है अब ठीक है तो इसलिए क्या बोल देते हैं इसको रेडियल केनाल सिस्टम अब है ना क्या बोल देते हैं रेडियल केनाल सिस्टम तो वाटर केनाल सिस्टम या रेडियल केनाल सिस्टम है यहां से रिलेटेड एक कोशन बिटा यह आता है हम एकाइनो डर्मस में पढ़ते हैं हाँ एकाइनो डर्मेटा में भी हम ऐसा एक सिस्टम पढ़ते हैं लेकिन ध्य ठीक है water vascular system मौह पर blood vascular system भी present होता है और यह जो यह जो water present है इसके arms में तो आ पर यहां पर यह और क्या बोला वॉर्टर कैनाल सिस्टम यहां पर बोला वॉर्टर कैनाल सिस्टम अच्छा जी तो वॉर्टर ट्रांस्पोर्ट और कैनाल सिस्टम वॉर्टर एंटर स्थू माइनूट पोर्स यह जितने भी पोर्स आपको यहां पर दिख रहे हैं यह सारी माइनूट पोर्स है और सील स्पॉंजो सील ठीक है तो स्पॉंजो सील सॉम वेर इड गोज आउट त्रू और स्कुलम यह जो एग्जिट पॉइंट है डैट इस नेम्ड एज और स्कुलम तो क्या इसका वे हो गया और से कहा जाएगा रडियल के नाल सिस्टम वहां पर एब्स ऑप्षिन और अगयर और यह जाएगा अधन अपर और यह कहां पर आ जाएगा बौडी के टेमिन आने की स्पونजो तो सील में स्पॉंजो सील से कहा चला जाएगा और स्कुलम से एक्जिट तो एंट्री यहां से और एक्जिट यहां से इस दिस क्लियर इस पाथवे ओफ वाटर रांस्पूर्ट इस हेल्फुल इन फूड गैदरिंग अब इसके फंक्शन पूछे हैं और इस पर कॉश्चन फ फिर respiratory exchange यानि कैसे सेइट्चेंज फिर excretion याने की डिमूवल अफ बेस्ट यानिनI in nutrient breathing and excretion यह तीनों ही यहां पर ओने कोई और अलग से होगा पूर्सचालके तो साट्रीम यहां पर प्रेजंट नहीं है इस इस क्लियर यह होगा हो गया रैडियल के लिश्टम क्या है और क्या root होगा और इसके functions क्या होते हैं अच्छा yeah food gather तो हो गया ठीक लेकिन यह जो food gather हुआ है यह actually कहां है और जहां पर भी गया है वहां पर यह जो breakdown है कैसे होगा उसको दिसकुस करें तो यह जो cells बनाई हुई है यह आपर यह जो cells बनाई होई हैं, यह uniflagellated cells होती है, ठीक है, माइक्रो विलाई यह इस टाइप से यहां पर प्रेजेंट होते हैं, और यहां पर एक फ्लैजिला होगा, ठीक है, और यह हो जाती है हमारी collar cell, यह और क्या बोलते हैं, इसको coinocyte, ठीक है, अब फ्लैजिला है, तो फ्लैजिला का मतलब क्या हो गया, कि एक water current यहां पर maintain करने की बात हो गई, फिर यह जो perforated microvilli हैं, बेटा, ज्यान रहे, कैसे हैं यह, पर फॉरेटेड माइक्रो विलाई, पर फॉरेटेड माइक्रो विलाई होने से क्या हो गई, filter feeding हो गई, यानि कि सारे substances इसके अंदर नहीं जाएंगे, यह nucleus मान लो इसका, तो सारे substances नहीं आएंगे, फिल्टर हो के आएंगे इसके अंदर ठीक है तो कॉलर सेल्स या कोईनोसाइट की हमने बात कर ली सर एक सेटींड सर यह क्या पर है मतलब लाइन के कौन सी लाइन पर अंदर यह बाहर है वह फ़ा लुब तो यह रहे ना यह बताया थे ना यह देखो हुआ है यह है टो यह दो है कोलर जोल्ट आप्र कहा लाइन कर रखा है स्पोंजो शील में दे आर लाय लाइनिंग धस पॉंजो शीव कि यह रहा हमारे पास लिखा हुआ है कोईनो साइट और कॉलर सेल्स लाइंड स्पॉंजोसील एंड गनाल नकेवल स्पॉंजोसील बल्की यह जो कैनाल से इन कैनाल में भी कॉलर सेल की लाइनिंग है थेक है दो बाड़ी सपोर्टेड आचा इन कॉलर सेल्स के अंदर जब होंगे human beings में क्या होता है human beings में enzymes बाहर निकलते हैं जो डाइजस्टिव कैविटी या गट है वहां पर जो इंटिस्टाइन या स्टमख है वहां पर एक्चुली डाइजेशन होता है और दाइजशन प्र्डॉडट्क्ट अब्सॉर्ब होता है सेल के अंदर यहां पर सेल के अंदर जाने के बाद उनका hoping का डाईजेशन होगा यानिकी कॉंपलेक्स सींपल में उनका जो ट्राणस mi dışion हो रहा है जो chemical याक्षिन धुकल करेंग आये कायो लाइक्शन हो रही है हो हो रही है कानल साइट के अंदर थे कर ये बात हो गई also to digestion is intracellular यह ध्यान देने योग यह बात है इंपोर्टेंट बात है कि digestion intracellular intracellular यानि कोई नो साइड के अंदर होता है दो बाड़ी इस सपोर्टेड बाइए a skeleton made up of specules और sponges in fibers अब इसको समझ लीजिए यहां पर एक्षुली नीडल लाइक स्ट्रक्चर से हैं त्राइड रेडियेट बाइड इस टाइप से करके यह नीडल लाइक स्ट्रक्चर साइनिको क्या कहते हैं स्पिक्यूल्स और बाकि क्या है जैसे हमारे अंदर कॉलिजन fiber सपोर्ट्व होता है ऐसे इसके अंदर क्या हैं स्पॉंजन fiber her थिस्पॉंजन fiber स्कैसे ओगया Bauji और यह Balik यह कैसे होगा क्या क्यालिका के क्या के एक मदम हुए ठीक है तो प्डूटीन गपर स्पांजन वाइबर में और यह जो मीनरल डिपोजिशन वाले नीडल लाइक स्ट्रक्चर से हैं वो कैसियम और सिलिका के हैं तो स्पिक्यूल सो सकते हैं या स्पॉंजिन फाइबर हो सकते हैं इसमें अभी दिखाया नहीं है इसको आप ऐसे यहां पर ऐसे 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 मान सकते हो जो इसकी सर्फेस से भी थोड़ से निकले हुए रहते हैं येस इन्होंने लिखा मेट आप और स्पॉंजिन फाइबर बिल्कुल तो इसका यह मतलब नहीं हुआ स्पॉंजिन फाइबर हाँ मतलब तो वह हुआ क्योंकि और लिखा हुआ है तोकि हमने दो श्ट्क्चर परड़ दिए प्रीशी में इसी में स्पॉंजिन फाइबर विर्थ जो के ऐसा होता है ए आप यह एंड लिखना चाहिए था नहीं यह अपनी जगह सई है कैसे सई है वह में बता रहRO है इन्होंने कहा है स्केलेटन स्पिक्यूल्स और स्पॉंजिन फाइबर यानि कि स्केलेटन जो है या तो स्पिक्यूल्स का होता है और या तो स्पॉंजिन फाइबर का होता है इन्होंने यह नहीं कहा कि स्पॉंजिन फाइबर है यह उस टाइप की सेंटेंस फ्रेमिंग नहीं होनी हैं तो्य क्यों यह उस्ताइप की सेंटेंस रिमीं नहीं नहीं है जहाँ पर स्केलिटेंट की बात हो रही है। तो की बाडी सपोर्टेट भाई एस तो भाई क्या है तो स्केलेटन ने डप फ्स प्यूटेम् defining एक क्लास होती है जिसमें दोनों भी होते हैं इस दोनों भी होते हैं ठीक है ऐसी इसी भी क्लास है है और सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करते हैं तो 2 अगे है to a reproduction में क्याशी चिज़े रखने वाली है पहली बात तो यह की हर्मास केने का मतलब क्या है म्मिन सकंडिशन यहां पर प्रजैन्ट है मन्मिटिशес और क्या बोलते हैं बाइस एक्शिवल कंडिशन और believe लेंगिन मैं और होते हैं हर्म फोड़ाइट तो क्या तीनों एक ही चीज है हाँ तीनों आ जाएं तो क्या होगा ओल अलोफ दीज कंट्रोवर्शियल आ जाए तो क्या होगा बॉनस पॉइंट एक्सेंट स्पर्म साथ पूद्यूस वाइद सेम इंडिविज्वल यह दियां रखेंगे सेम इंडिविज्वल करके यहां पर अप और समझ सकते हैं कि इस पॉंज ज़ी अब यहां पर रिप्रदक्शन में एक और पॉयंटट हो जाता है क्या गाजेत प्रोड़क्शन यहां पर एस एक्शल भी हो सकता है कैसे होगा फ्रेग्मेंटेशन से और बढ़िंग से ठीक बढ़िंग इसमें कैसी होती है इंटर्नल उसको क्या बोलते हैं जैम्यूल फॉर्मेशन जी प्रोडुक्षन वाले चप्टर में पढ़ चुके हैं इंटर्नल बढ़ या जैम्यूल बनते हैं जैम्यूल फॉर्मेशन तो स्पॉंजेज रिप्रोड्यूस एसेक्जुली बाय फ्रेग्मेंटेशन यहां पर एक ही दिया हुए हम जानते हैं रिप्रक्शन वाली चप्टर में पढ़ा हुए जैम्यूल भी बनते हैं तो इसमें तो बनेंगे लेकिन जैसे कि हमने स्टाटिंग में भी अतारी प्रडूक्शन एक ऐसा पैरमिटर है जो कि बड़ा कॉंप्लेक्स पैरमिटर है इसमें मुनोशियस है और इसमें इंटरनल है मतलब कि कहने बात में बता रहा हूँ परेयाशन से अनले आर्भा बनता या नहीं बनता है दूसरी बात कर ली एस एक घ्जली प्रोड़क्शन यहां पर होगा कैसे फ्रेंटेशन याँ बडिंग से इसके बाद सेवियों रिप्रडुक्शन कैसे होगा यहां पर प्रोपर गयमीट बनेगा फ्यूस होगा ठीक है वाटर में ही रिम लिडी मोव वाटर में ही expel हो जाएगा उसके बाद फिर cross fertilization होगा cross fertilization अने बाद फिर Movien to fz हो जाएंगे और पर जांगोट बन जाएगा दैइगोट का डिवल्हेंट होगा अब यहाँपर एक लारवा आता है कैसा है किर्वार्व फॉर्म यहां लारवा पर है यह नि जो बॉडि लेकिं यहां पर एक ऐसी बोड़ी हिस जो यूनिड है यूनिक है यह यानि कि ना तो पैरेंट से मिलती है और बहुत से मिलती है उसी को हम क्या करते हैं 왜냐하면 और जहां जहां पर ऐसा बनता है वहां पर हम कहते हैं कि direct development नहीं है जैसे human being के case में है human being जैसा ही बनता है baby embryo ठीक है लेकिन यहां body form अलग होती है उसकी habit habitat भी अलग हो सकते हैं ठीक है न तो उसको larva कहते हैं जहां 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 लार्वा बनेगा वहां वहां पर क्या हो जाएगा ID जहां जहां पर एक organism से निकल के दूसरे organism में जाता है fusion करता है तो वहां CF हो जाएगा CF मतलब cross fertilization ठीक है तो CF और ID यहां पर होगा इस इस क्लियर ठीक है और जो cross fertilization है cross fertilization का मतलब यह है कि जो मेल गयमीट है वो जो दूसरा organism होगा हर्माफड़ाइट वाला ही वहां पर जाके एक से मेट करता है ठीक है यानि कि यहां पर और क्या हो रहा है internal fertilization यानि कि आई एफ पर क्या बोल रहे है हम morphologically distinct की बात कर रहे है लार्वा तो भी morphologically distinct ही होता है कौन सा लार्वा जो है adult की तरह होता है ठीक है अगर adult की तरह होगा तो उस लार्वा ही क्यों बोलेंगे तो यह बोलने का एक तरीका है अगर यह portion framing में इस टाइप का की language को यूज कर लेते हैं तो कोई बदलब बड़ी बात नहीं कुछ ऐसी उल्जाने वाली बात नहीं की सिधे NCRD में लिखा हुआ है so we should be familiar with this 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 kind of language okay and this concept of larva being morphologically distinct always from adult that's why it is named so larva unique body form yes इन्होंने बोला कि reproduction जो है वह हर्मा फ्रोडाइट है ठीक है इन्होंने बोला कि जो fertilization है वो internal हाँ हाँ तो अगर किसी को यह नहीं पता होगा कि इसमें cross fertilization होता है हाँ तो वो तो यह सोचेगा कि अपने अंदर ही कर रहा reproduction बिल्कुल ना बिल्कुल है तो बिल्कुल तो जाएगा फाइलम सिलेंट्रेटा की तरफ बढ़ते हैं इसको ब्रीफ कर लेते हैं फाइलम पूरी फिराम ने पढ़ लिया इत्वा वो बिल्कुलः वनज़ीस मेट्रिक हैं एक्सेप्शन है क्या रेडियुयली समेट्रिक्ल जो है वह आप क्या सकते हैं जो साइकन है यह पहला ही हमारे पास यह वाला यह रेडियली समेट्रीकल हो गया ठीक है लिखिए गिया की यदिल हो गया यह सारे हैं तो तो अ टो फ्रेश वाटर कॉन हो जाता है उस फॉंजी ला वाटर competitors स्टम यह मिलता है स्पांगा ले बार dissect का सिभ्निफिकेंस देखकर इसका स्केलेटन देख लिया और उसके बाद फिर रिप्रड़क्शन में हमने क्या पढ़ लिया मुनोशियस होता है क्रॉस फर्टिलाइजेशन करता है इंटर्नल फर्टिलाइजेशन करता है इन डिरिक डिवलमेंट करता है लार्वा बनेगा यहां पर एक्जाम्पल कहा यहां पर जाएंगे एक्जाम्पल में लाएगा साइकन तीजी इया फ्रेश्वाटर स्पा।्ट यू स्पंजिया या बाथ पेसा को ड्या आपको याद से अमे पर फाइलम से लेंट रेटा या ने डेरिया अब यहां पर इसको इसको हम पढ़ें आगे बढ़ें उससे पहले यहां दिजर बात कर लेते हैं एक्यों कि यह यह नीरिया ठीक है नीडेरिया वाला तो यहां पर दिया हुआ है दे नेडरिया इस डिराइव दिराइव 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 दिर ऐग तॉнем का ओंप नीजिब लास्त है हमारे पास अब ये नीडो ब्लाष्ट पूरे कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर को हमने बोला है एक्छुली यहीं निमेट्वफाइट है तोड़ासा यहां पर तोड़ासा प्रॉब्लम है प्रॉब्लम क्या है कि यह जो निमेटोसाइट लिख रख रहना विटा एक्चुली इसको लिखना चाहिए था क्या निमेटोसिस्ट बिकास दिस इस निमेटोसिस्ट और निमेटोसिस्ट इस दा स्टिंग अप्सूल which is present inside what nematocyte or needle site or needle blast these things are common these things are equal stinging capsule or nematocyst आएगा चैने मेटोसिस्ट इसके अंदर यह जो है तो यहां पर यह निमेटोसिस्ट है यह पूरा निमेटोसिस्ट है यह लासो कहलाता है यह mitochondria nucleus और मतलब यह जो है अपना नीडोसील यह covering flap है और यह needles है यहां पर और यह जो है हमारे पास इस कहां से डिसकनेक्ट होई है हम यह बात कर रहे हैं कि निमेटो ब्लास्ट निमेटो नीडो ब्लास्ट नीडो साइट और निमेटो साइट एक ही बात होती है ठीक है इसके अंदर स्टिंजिंग कैपसूल होता है जिसको हम कहते हैं निमेटो सिस्ट और वो यह है यह वाला जो है इस स्टिंजिंग कैपसूल तो एक्शुली पॉईजन या अधहिस इस में प्रिजेंट रहता है और वो अधहिसव इसके साथ यहां पर downloads twenty two एंड़ एंट्रेटा नाम क्यों है सीलैंट हूं ठीक है एंटर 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 वर्ड किसके लिए आता है कि एंटर वर्ड वो नहीं वह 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 जो ऐसा एक वह आता है जिस पर लिखा होता है एंटर कीबोर्ड में वह वाला एंटर नहीं यह कंप्यूटर साइंस की क्लास थोड़ी है यह तो भायो की क्लास तो यहां पर एंटर का मतलब क्या होगा गट गट मतलब की डाइजस्टिव क्याविटी ठीक है अब यहां पर डीसी आ गया क्या करें इतने अबरलेपिंग वर्ड थास दोनिया में तो यह एंटर और सीलोन सील मतलब की कैविटी या निकीज की बॉड़ी कैविटी क्या है इसकी बॉडी कैविटी इसकी गटए ठीक है इसने हिए सब्सक्राइब क्या रखा गया इसलेंट रों यह रहा डिसे शेलेंटर ओन और ऑर दो organism which is bearing this Cylentron is known as Cylentrate and the phylum is what Cylentrate Tau ठीक ना अब आप कहेंगे सर स्पोंजो सील भी तो था स्पोंजो सील को भी तो हम कह सकते थे Cylentron नहीं कह सकते थे कोई बताएगा रीजन क्यों बताएगे हलो बलो जो उसे चहले नहीं सकते हाँ क्योंकि इंडर्ट तो है उस पर भी नहीं है नहीं है गट गट नहीं वह ना वह तो अंदर वाली जो गोला गोला था वो बॉला था वो अब यहां से लिए हाँ यह बोडी कैविटी तो है लेकिन यह गट नहीं है अब यहां पर एसोशेटेद कोशन यह राइज हो गया कि यह गट क्यों नहीं है हमने वह पड़ा था ना वह सिस्टम वाटर ट्रांस्पोर सिस्टम हाँ तो तो इसको बॉड़ी वाल पड़ाता ना स्पॉंजर सील तो वो नहीं होगी नहीं स्पॉंजर सील बॉड़ी कैविटी है स्पॉंजर सील हम बात कर रहे हैं गट यह कहा ना पारसने की गट है वो यहां पर फूड जाए और फूड का डाजेशन हो उसको गट कहते हैं जबकि यहां पर मैं दूबारा से बता दू इंपॉर्टन पॉइंट है ध्यान दो डाइजेशन इस वाट इंट्रा सैलिलर कौन सी सेल कॉन ओसाइट के अंदर हो रहे हैं तो गट तो यहां पर है नहीं तो तो यह रिजन है पहले हम इस पर आज है जो हम डूग डिसकस कर रहे थे कि इसे निडरिया क्यों बोलते हैं और इसलेंट रेटा क्यों बोलते हैं तो निडरिया नीडो ब्लास नीडोसाइट या निमेटोसाइट की वज़े यह बोलते हैं और सीलेंट रेटा वोते हैं क्योंकि इसके पास डाईजेस्टिव आविटी वही इसकीält इसके बॉड़ी केवटी है ठीक है वे इस इसके पास बॉड़ी थिने कैस्ट स्थिक और यहां से य मुट्राइर कोशना जाता है कि क्यो नहीं कह सकते इसको तो क्या हुआ तो यह हुआ कि मीजोडर्म का होना जरूरी है सिलों के लिए फिर यह कोश्चन आ जाएगा सर सिलों तो प्लैटी हलमेंस में भी होती है तो उसमें तो सिलों नहीं होती है कि वहाँ पर मीजोडर्म स्प्लिट नहीं होती है मीजोडर्म केवल फिलिंग सब्स्टांस फिलिंग सेलुलर लेयर के फॉर्म में है देखने हो कैसे इंटर कनेक्टेड़ है चीजे है क्लियर हो गया तो आगे बढ़ते हैं अधा एकवेटिक आप मोस्टली मरीन यहाँ पर मोस्टली मरीम बोला है यानि कि इसमें फ्रेश वाटर स्पीशिज है कौन है हाइड रहे है बता दिरहों में पहले आपको हाइडरा इस फ्रेश वाटर सपीशिज है शैसाइल यानिकी सिटेंटरी य कि यहां पर आपको variety मिलेगी diversity मिलेगी radially symmetrical animals यहां पर बहुत clear cut differentiation है पोरी फेरा से पोरी फेरा एक्वेटिक यह भी एक्वेटिक वो mostly marine यह भी mostly marine वो completely sasile यह sasile or free swimming वो mostly asymmetric ठेक है few radial जबकि यह यहां पर mostly almost exception यह सुब कुछ नहीं लिखा यहां पर सीदे क्या बोल दिया radially symmetrical तो यह इतने भी organism है सब radially symmetrical होंगे ठीक है दोनों aquatic दोनों mostly marine दोनों sasile लेकिन वो completely sasile यह sasile or free swimming दोनों वो few radial यह सारे radial ठेक है वहां पर पोरी फेरा यहां पर नेडेरिया और silentrator क्यों यह हमने discuss कर लिया आगे बढ़ते हैं लोकेशन आफ दा nematocyte on tentacles and the body कहां पर मिलेगा यह tentacles पर और बॉड़ी पर मिलेगा नीड नीडो ब्लास्टार यूज्ट फोर एंकरेज अब इनका काम क्या क्या है इनका काम है एंकरेज एंकरेज मतलब इनकरेज मतलब तोसान करना है इस पकड़ेकर रखना है वह यह वाला एंकरेज होता है क्या करें आप स्यमुजब लागा मिन्ग फूच और century मैं मלי नीडी ही पूछ रहा था ने मुक्रेज में हमला एंकरेज यह होता है एंकरेज में और यह है जो लिए डालतें राड़ ऑन चाह्ए पकड़ के उसको रखके जो प्रे होगा जो जो सब्स्ट्रेटम होगा वहां से चिपक पाए यह अधैर हो पाए ठीक हो पाए तो अटेच्मेंट के लिए आपर एन क्रेज वर्ड यूज किया गया है डिफेंस एंड फोर्ड़ कैप्चर ऑफ प्रेय इन तीन चीजों के लिए नीड़ ब्लास्ट यूज होता है जाते हैं यह रहे निडेरियंस एक्जिबिट टीशू लेवल ऑफ ऑगनाइज़िशन जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन अगर आप अच्छे से कर जाते हैं विद एग्जामपल और फाइला तो आपका आधा चैप्टर बीटा वहीं पर कंप राइस कर रखा है आचा अब यहां देखिए दे पजेज असेंटरल गैस्ट वेस्कुलर कैविटी सेंटरल गैस्ट्रो वेस्कुलर कैविटी विज सिंगल ओपनिंग तो डाइजेस्टिव ट्रेक्ट कैसा हो गया इनकम्प्लीट ठीक है इनमल किंडम में हमारे पास ग्यार पोरिफेरा शिलेंट रेटा टीनोफोरा प्लेटी हलमेंस एसखेलमेंस एनलीडा आर्थरोपोडा मोलस्का एकानोडर्मेटा है मिटोडेटा को डिटा यह गया रहा हो गया आठ बेसिस आफ लासिविकेशन लेवल ऑफ और ऑगनाइजेशन है सेग्मेंटेशन है नोटो को है और डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कम्प्लीट इनकम्प्लीट सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन और क्लोज्ट याठ हो गए इसके बाद पोरिफेरा में हमने क्या पढ़ लिया मोस्तली मरीन कौन है फ्रेश वाटर स्पॉंजिला फ्रेश वाटर स्पॉंज ठीक है मोस्तली एस अच्छी ने क्यों सी ओती है कोई नो साइट ठीक है पीकलियर सिस्टम क्या है वाटर कैनाल सिस्टम क्या काम करता है फूड गैदरिंग भी करेगा एक्स्क्रिशन भी करेगा और वहीं से एक्स्टेंज ऑफ गैस ऑगाउगा gitti के नाम पर क्या है आपर स्पी कीरी और स्पॉ क्योंकि लार्वा बनता है अगर हम पढ़ रहे हैं तो पढ़ते वड़ते यह भावना आती है यह दिमाग में आइडिया आता है यार इसको में याद भी तो करना है ठीक है तो बस उसे आने दो और जाने दो उस फीलिंग को पकड़ो मत पकड़ लिया तो जो हम अभी पढ़ हैं समझने है वो डिश्टाल हो जाएगा ठीक है वाइस्टी से पड़ो अच्छा इसमें यह भी होता है अरे इसमें यह भी होता है तो जो सामने है ना उसको हम करेंगे तो एफिशेंटली अगा तो किन्ता में मत पड़ों जब इसको पढ़ो तो यह भूल जाओ इसको चिवाय करने के तो केवल याद करेंगे समझने पे तो कि वह समझेंगे ऐसा गैस्ट्रो वैस्कुलर कज और दूसरे से लिदु है कैसे हैं अभी हम बात करें गैस्ट्रो मायश्ट १ का विटी की वो क्या होती है यही शिलैंट रौम इस है इसकीना एक दूसरे से रिलेटेड है यही है गैस्ट्रोवेस्ट्रोगेविटी एक ही बात को बार बार रिपीट किया जा रहा है अलग तर्म है बस सिलेंट्रोण सिलोम इसकी गठी सिलोम है ठीक है अब मैं इतना डीप में पढ़ा रहा हूं आपको कि क्यों बोलते हैं इसको ऐसा यह इसी लिए पढ़ा रहा हूं जिससे यह अच्छे से याद हो पाए अधर्वाइस इसमें इतना ज्यादा डीप जाने की जरूती नहीं हाँ अबयाई शिलेंट्रेटा है इसमें यह जी जो миर्त है ठीक है हो गया ठीक है लेकिन क्यों होती है वह ज्यादा लौजिकली आपको समझ में आप आएगा और याद में रहं पाएगा गैस्ट्रो वैस्कुलर गैस्ट्रो गैस्ट्रो इंटेस्टाइन से रिलेटेड वैस्कुलर यानि की सर्कुलेशन से रिलेटेड है न गैस्ट्रो किसे है यही गट से रिलेटेड है और वैस्कुलर किसे रिलेटेड है सर्कुलेशन से यानि कि यहां पर अपर जो भी फूट पार्टिकल आ रहे हैं उनका डाइजेशन तो होगा ही उसके बाद डाइजेस्टिट प्रोड़क्ट जो है यहां पर घूंता हुआ फिर वापस जाएगा यानि कि उसका सर्कुलेशन भी होगा है नगा तो डाइजेशन भी हो रहा है और सर्कुलेशन भी हो रहा है इसलिए हमने क्या कहा गैस्ट्रो वैस्क्रोड कैविटी हो और सिंगल ओपनिंग हाइपो स्टॉम कि या जैसे सैल Judy vota स्टीख मेर है dass यह क्या क्या होता है यह थी स्टॉम स्टॉप मतलब मौटuba कि यह स्टॉम हो गया स्टॉम के बाद सकत नीचे नीचे क्या होगा उचे युवा diabbe हाइपो स्टोम हो गया इसके बाद यह क्या हो गई जीवी सी गैस्ट वैस्ट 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 गयविटी अब इसके ऊपर यहां पर इंसुलेशन चड़ा दो बोटल के उपर अब यह हाइडरा बना दो यह यह टैंटिकल्स बन जाएंगे इसके बस तो यह स्टॉम हो गया है यह है पोषल डिस्क हो गया है ए Religुंश्ञ क्या रहेगा यह ह歌 ठीक है क्याई शुक्त है दाफ़ेशन कैसा होता है यहांपर गैस्ट्र वे नोग है कोई तो है तो यहां पर एक्स्ट्रा सेलिलर डाइजेशन और एक बार जब थोड़ा सा डाइजेस्ट होने के बाद हो जाता है दुबारा सेल के अंदर डाइजेस्ट होगा तो पोरिफेरा में हमने क्या पड़ा था completely intracellular यहां पर क्या हो गया extracellular as well as intracellular अभी आगे देखेंगे completely extracellular हो जाएगा यह evolution हो रहा है पहले intracellular फिर intra plus extra आगे तो वह आजाएगा प्लैटी हल्मेंस एसकल में जिसमें की parasites होते हैं तो absorption हो जाएगा उसमें digestion का इतना नहीं पढ़ेंगे हम हम सीधया एनली डमेज आप पढ़ेंगे तो एक्स्ट्रा चलूलर है महाँ पर इंट्रा सब्सक्राइब है नहीं यह था भई हमारा कुछ पता निया भाई कि आप कोई जाए अगर पूरीफर्या से लेंट रेटा यह दो हमने किया अभी नहीं किया पूरा इसका जो पॉलीप मेडियूसा वाला है वह हम करेंगे ठीक है अगक्त पॉलिप में टेंटिकल्स उपर रहते हैं में नीचे रहते हैं यह सिंपल सी बात है बेसिक सी समझने वाली तो इसको हम कल करते हैं रिप्रोड़क्शन जो आस्पेक्ट है सिलेंटरिटा का फिर प्लेंट चलिए ठीक है ओके थैंक्ट्यू बाइट नमस्ते